9 नवंबर 2019 आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या राम मंदिर निर्माण के कार्य को हरी झंडी दे ही दी और 5 अगस्त 2020 को भव्य राम मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन किया गया और पूरे भारतवर्ष में हर्ष का वातावरण फैल गया। हालांकि इसमें मुस्लिमों को भी 5 एकड़ जमीन मस्जिद के निर्माण के लिए दे दी गई है, जो सुप्रीम कोर्ट का अच्छा फैसला माना गया है। मंदिर निर्माण का काम जोर से शुरू हो गया है। इसका निर्माण साढ़े तीन साल यानी 2024 के अंत तक पूरा किया जाने वाला है। मंदिर निर्माण का कुल खर्च 1100 करोड़ तक लग सकता है। खाली मंदिर का निर्माण का खर्च 300 से 400 करोड़ का है और बाकी खर्च आजू-बाजू का परिसर विकसित करने के लिए है। मंदिर निर्माण के लिए जो भी चंदा लगने वाला है वह इकट्ठा किया जा रहा है। इसके लिए बहुत सारे लोग आगे भी बढ़ रहे हैं। अब तक 2100 करोड़ से भी ज्यादा चंदा इकट्ठा किया गया है और ये राशि लगने वाली राशि से भी ज्यादा है। इससे आप सोच सकते हैं कि यह राम मंदिर कितना विशाल और सुंदर होने वाला है। खैर, ये तो हो गई अब तक की बातें। चलो तो फिर राम मंदिर का इतिहास भी जान लेते हैं, लेकिन इससे पहले video को एक बार लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। राम मंदिर निर्माण का पूरा इतिहास बताने जाए तो पूरा दिन कम पड़ जाएगा, क्योंकि यह इतिहास बहुत ही जटिल और पौराणिक तथा धार्मिक मान्यताओं पर आधारित है। फिर भी आपके सामने जो भी इतिहास बताया जाएगा वह कुछ ग्रंथों और पौराणिक कथाओं के आधार पर ही बताया जाएगा, या फिर आप Google भी कर सकते हैं। पहले मंदिर का निर्माण। पौराणिक ग्रंथों में लिखा गया है कि जब भगवान राम बैकुंठ धाम चले गए तो पूरी अयोध्या नगरी सरयू नदी में समाहित हो गई। बची तो केवल अयोध्या नगरी की भूमि, वही भूमि जहां पर भगवान श्री राम के पुत्र कौशाम्बी नरेश कुश ने पहली बार भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बनवाया था। यह पूरा मंदिर पत्थरों के भव्य खंभों से बनाया गया था और माना जाता है कि जैन परंपराओं के मुताबिक यह मंदिर ऋषभ देव ने बनवाया था। इसके बाद यह मंदिर नष्ट कैसे हुआ किसी को भी पता नहीं। दूसरी बार मंदिर का निर्माण। उज्जैन के राजा महाराज विक्रमादित्य एक बार सरयू नदी के तट पर एक पेड़ के नीचे बैठ गए। तभी उन्हें उनके नजरों के सामने अजीब अजीब चीजें दिखने लगी। उन्होंने आजू बाजू के लोगों से पूछा तो उन्हें पता चला कि यहाँ पर भगवान श्री राम का भव्य मंदिर हुआ करता था। यह सुनकर विक्रमादित्य बहुत ही खुश हो गए, क्योंकि वह भगवान विष्णु के परम भक्त हुआ करते थे। उसके बाद में उन्होंने सरयू नदी के तट पर लक्ष्मण घाट को आधार बनाते हुए दूसरी बार भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बनवाया। तीसरी बार मंदिर का निर्माण। हिंदू पक्ष के अनुसार बाबर के पहले 1033 सालों पहले मुस्लिम आक्रमणकारी सालार मसूद ने राम जन्मभूमि को नष्ट कर दिया था। बाद में गढ़वाल वंश के राजाओं द्वारा इस पवित्र मंदिर का तीसरी बार पुनर्निर्माण किया गया। राम मंदिर विवाद की शुरुआत। राम मंदिर विवाद की शुरुआत सन 1528 से शुरू हुई थी। हिंदुओं का यह दावा है कि राम जन्मभूमि अयोध्या को नष्ट कर यहाँ पर बाबरी मस्जिद बनवाई गई और यह काम मुगल आक्रमणकारी बाबर ने किया था। और इस मस्जिद का निर्माण 1528 में बाबर के कहने पर उसके एक वफादार सूबेदार ने करवाया था।
राम मंदिर नष्ट करने का बहुत बड़ा सबूत सिख धर्म ग्रंथों में मिलता है। इन ग्रंथों के अनुसार सिख धर्मगुरु गुरु नानक देव जी सन 1510 से 1511 के दौरान राम जन्मभूमि के दर्शन के हेतु अयोध्या गए थे और बाबरी मस्जिद का निर्माण सन 1528 में हुआ था। यह सोचने की बात है। खैर, आगे बढ़ते हैं। राम मंदिर और मस्जिद के विवाद को लेकर अठारह में पहली बार यहाँ के आसपास के इलाके में दंगे हुए थे। यह विवाद सुलझाने के लिए अंग्रेजों ने अठारह में मुस्लिमों को ढांचे के अंदर नमाज पढ़ने के लिए और हिंदुओं को चबूतरे के ऊपर पूजा करने के लिए इजाजत दे दी। तब इसे कुछ साल तक ऐसे चलता रहा। लेकिन 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को मस्जिद के अंदर अचानक ही रामलला की मूर्ति दिखाई दी। तब यह विवाद इतना बढ़ गया कि उस समय की सरकार ने ढांचों को ताला लगवा दिया और नमाज बंद हो गई, लेकिन चबूतरे के ऊपर पूजा चलती रही। कानूनी विवाद। 1950 से राम जन्मभूमि को लेकर कानूनी जंग शुरू हो गई। गोपाल विशारद और रामचंद्र दास ने ढांचे के अंदर राम लल्ला की पूजा करने और प्रतिमा वही रखने के लिए फिरोजाबाद सिविल कोर्ट में अर्जी दाखिल करवाई। बाद में उन्नीस सौ उनसठ में निर्मोही अखाड़ा ने अर्जी दाखिल करवाई। 1961 में इसके जवाब में सुन्नी वक्फ बोर्ड ने जगह पर कब्जा और ढांचे की मूर्ति हटवाने के लिए अर्जी दाखिल करवाई। इसका नतीजा यह हुआ कि 1 फरवरी उन्नीस सौ छियासी में फैजाबाद के जिला जज एम पांडे ने विवादित ढांचे का ताला हटवाने के लिए आदेश दे दिए और हिंदुओं को पूजा करने की अनुमति मिल गई। उन्नीस सौ नवासी में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने फैजाबाद जिला अदालत से केस अपने हाथों में ले लिया। तत्कालीन सरकार ने उन्नीस सौ नवासी में विवादित भूमि के पास शिलान्यास रखने की अनुमति दे दी। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को राम जन्मभूमि के आंदोलन में शामिल लाखों सेवकों ने विवादित ढांचे को ध्वस्त कर दिया और उस समय वह विवाद बहुत टाइम तक चला और भगवान राम को वहां से निकालकर टेंट में रखा गया। 9 नवंबर 2019 तक रामलला उसी टेंट में विराजमान रहे और उनकी पूजा अर्चना चलती रही। सन उन्नीस सौ तिरानवे में तत्कालीन पीवी नरसिम्हा की सरकार ने आसपास वाली सड़सठ एकड़ वाली जमीन अधिग्रहित कर ली। 30 सितंबर 2010 को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने विवादित जमीन तीन हिस्सों में बांटने का फैसला किया। इसमें से एक तिहाई हिस्सा हिंदुओं को, एक तिहाई हिस्सा निर्मोही अखाड़े को और तीसरा हिस्सा मुस्लिम पक्ष को दे दिया। इस फैसले पर नाखुश होने की वजह से इसके विरुद्ध में बहुत सारी याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में डाली गई। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने 2011 में इस फैसले पर रोक लगाई। यह विवाद मिटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारी कोशिशें भी की, लेकिन इसका कुछ भी हल नहीं मिला। आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला अपने पास में सुरक्षित रख लिया। आखिरकार 9 नवंबर 2019 को इस विवाद का हमेशा हमेशा के लिए निपटारा कर दिया। भगवान राम मंदिर के लिए उसका मालिकाना हक दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने नरेंद्र मोदी सरकार को तीन महीने के भीतर एक ट्रस्ट स्थापित करने का आदेश दे दिया और मुस्लिम पक्ष को अयोध्या के एक महत्वपूर्ण स्थान पर पांच एकड़ जमीन देने का आदेश दे दिया। और आखिरकार वह हर्ष का दिन आ ही गया। 5 अगस्त 2020 को राम जन्म स्थान पर मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन किया गया।